नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। साल में चार Navratri आती है, उसमें दो है समान Navratri और दो Navratri को हम गुप्त नवरात्रि कहते हैं। गुप्त नवरात्रि में जब कोई उपाय करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो इससे आपकी हर इच्छा बहुत जल्द पूर्ण हो जाती है। Navratri के दिनों में कुछ टोटके करने से जीवन में धन की प्राप्ति होती है, हर कामना पूर्ण हो जाती है। लेकिन गुप्त नवरात्रि के समय में कुछ चीज ऐसा है जिसे आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वरना आपकी पूजा सफल नहीं होगी, आपकी कामना की भी पूर्ति नहीं होगी। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे गुप्त नवरात्रि में एक महाप्रयोग करना है जिससे आपकी सारी काम, सारी इच्छा पूर्ण होगी। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। हम लोग साल में होने वाले केवल दो नवरात्रों के बारे में जानते हैं, उसमें है चैत्र या वासंतिक नवरात्र और दूसरा होता है आश्विन या शारदीय नवरात्र। इसके अतिरिक्त दो और नवरात्र भी है जिनमें विशेष कामनाओं की सिद्धि की जाती है। कम लोग को इसका ज्ञान होने के कारण या इसके छिपे हुए होने के कारण इसको गुप्त नवरात्र भी कहते हैं। साल में दो बार गुप्त नवरात्रि आती है। पहला आती है माघ शुक्ल पक्ष में और दूसरा आषाढ़ शुक्ल पक्ष में। इस प्रकार कुल मिलाकर वर्ष में चार नवरात्र होते हैं। यह चारों ही नवरात्र ऋतु परिवर्तन के समय मनाए जाते हैं। महाकाल संहिता और तमाम शाक्त ग्रंथों में इन चारों नवरात्रों का महत्व बताया गया है। इसमें विशेष तरह की इच्छा पूर्ति तथा सिद्धि प्राप्त करने के लिए पूजा और अनुष्ठान किया जाता है। समान Navratri और गुप्त नवरात्रि में क्या है अंतर, ये आपको अवश्य ही जानना चाहिए। समान Navratri में आमतौर पर सात्विक और तांत्रिक पूजा दोनों की जाती है, जबकि गुप्त नवरात्रि में ज्यादातर तांत्रिक पूजा की जाती है, तांत्रिक sadhana की जाती है। गुप्त नवरात्रि में आमतौर पर ज्यादा प्रचार प्रसार नहीं किया जाता, अपनी sadhana को बहुत ही गोपनीय रखा जाता है, इसी से फल की प्राप्ति होती है। सामान्य Navratri में जहां नौ देवियों की विशेष पूजा का प्रावधान है, वही गुप्त नवरात्रि में das mahavidya की sadhana की जाती है। गुप्त नवरात्रि में पूजी जाने वाली दस महाविद्याओं में माँ काली, माँ तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माँ छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती और माँ बंगलामुखी, साथ में माँ मातंगी और माँ कमला देवी है। इस दस देवियों की पूजा गुप्त नवरात्रि में की जाती है। इस नवरात्रि में तंत्र और मंत्र दोनों के माध्यम से भगवती की पूजा की जाती है, जबकि समान नवरात्रि में आमतौर पर हम लोग सात्विक पूजा करते हैं, तांत्रिक पूजा उसमें कम किया जाता है। गुप्त नवरात्रि में पूजा का एक विशेष विधि है, बहुत ही आसान है और इस आसान तरीका से आप पूजा अगर करते हैं गुप्त नवरात्रि के दिनों में तो आपकी हर इच्छा, हर कामना पूर्ण होती है। नौ दिनों के लिए आप चाहे तो कलश की भी स्थापना कर सकते हैं। अगर आपके घर में कलश की स्थापना होती है तो आपको कलश की स्थापना अवश्य करना चाहिए। अगर कलश की स्थापना आप नहीं करते हैं तो भी आप पूजा कर सकते हैं। तो अगर आप कलश स्थापना करते हैं तो आप कलश की स्थापना करें। दोनों समय, दोनों बेला मंत्र जाप, चालीसा या सप्तशती का पाठ करना चाहिए। जो दुर्गा सप्तशती है, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र है, इसका पाठ आपको दोनों समय सुबह और शाम अवश्य करना चाहिए अगर आपने कलश की स्थापना की है तो। दोनों ही समय आपको आरती भी करना चाहिए, ये भी अच्छा होगा। माँ को दोनों बेला भोग भी आप लगाएं और सबसे जो अच्छा और सरल उत्तम भोग है वो है लौंग और बतासा। अगर नवरात्रि में आप माँ दुर्गा को कुछ अर्पित नहीं करते हैं तो प्रतिदिन आप लौंग और बतासा, एक बतासा और दो लौंग माँ देवी को अवश्य अर्पित करें। ये बहुत ही अच्छा भोग है, इससे माँ अति प्रसन्न होती है और आपकी हर कामना भी पूर्ण हो जाती है। माँ देवी को लाल फूल चढ़ाना, अर्पित करना बहुत ही सर्वोत्तम है। इसीलिए अगर आपके आसपास लाल फूल है तो हर दिन देवी को एक लाल फूल भी आपको अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। अगर लाल फूल आपके आसपास नहीं है, उपलब्ध नहीं है, तो आप एक मानसिक लाल फूल भी कल्पना करके आप देवी को अर्पित करें, ये भी काफ़ी अच्छा होगा। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि माँ देवी को कभी भी आक, मदार, दूब और तुलसी बिल्कुल भी अर्पित ना करें, इससे माँ देवी अप्रसन्न हो जाती है, इसका ध्यान रखना है। पूरे नौ दिन अपना खान पान और आहार सात्विक रखें, मांस मदिरा का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप देवी की पूजा गुप्त नवरात्रि में करते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अब गुप्त नवरात्रि में बहुत तरह की sadhana की जाती है, बहुत तरह के मंत्र है, बहुत तरह के अनुष्ठान किए जाते हैं, लेकिन चूंकि आप गृहस्थ हैं, नौकरी करते हैं, आपके पास ज़्यादा समय नहीं है, तो आप एक छोटा सा काम गुप्त नवरात्रि में हर दिन आप कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही पावरफुल, बहुत शक्तिशाली है। आपको करना क्या है, एक लकड़ी की चौकी पर लाल कपड़ा बिछा लीजिए अपने पूजा घर में, उस पर माँ की मूर्ति या माँ का चित्र स्थापित कर दीजिए। माँ के समक्ष एक बड़ा घी का एक मुखी दीपक आप पूजा के समय जला दीजिए।
प्रातः काल और सायं काल में दोनों समय मां का एक विशिष्ट मंत्र है। इस मंत्र का आपको एक से आठ बार जप करना है। एक से आठ बार जप करने में ज्यादा समय नहीं लगेगा, आपकी 10 से 15 मिनट में यह जप हो जाएगी। मंत्र है ओम एंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे। ये मंत्र इतना शक्तिशाली है कि अगर Navratri के दिनों में आप इस मंत्र का सुबह शाम एक से आठ बार देवी के सामने करते हैं तो आपकी हर कामना पूर्ति हो जाती है। बस आपको मंत्र जाप के बाद आपकी जो इच्छा है, जो कामना है, उसकी प्रार्थना देवी से करें, आपकी हर इच्छा निश्चित रूप से पूर्ण हो जाती है। तो ये चीज आप Navratri के दिनों में करें, आपकी हर कामना, धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। लेकिन Navratri में कुछ चीज का ध्यान आपको रखना है। जब आप ये अनुष्ठान करते हैं, महाप्रयोग करते हैं, तो कुछ चीज का ध्यान भी आपको रखना है, तभी आपको फल की प्राप्ति होती है। पहली चीज है कि गुप्त नवरात्रि के दौरान आपको मांस, मदिरा, लहसुन और प्याज का बिल्कुल सेवन नहीं करना चाहिए। मां दुर्गा स्वयं एक नारी है, इसलिए नारी का सदैव सम्मान आपको करना चाहिए। इस समय जो नारी का सम्मान करते हैं, जो महिला का सम्मान करते हैं, मां दुर्गा उन पर अपनी कृपा बरसाती है। Navratri के दिनों में घर में आपको कलेश, द्वेष या अपमान नहीं करना चाहिए, लड़ाई झगड़े भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में कभी भी बरकत नहीं होगी, आपकी पूजा भी सफल नहीं होगी। Navratri के दौरान स्वच्छता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नौ दिनों तक सूर्योदय से पहले उठ करके आपको स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने चाहिए और देवी की पूजा करना चाहिए। Navratri के दौरान काले रंग के वस्त्र या कपड़े आपको धारण नहीं करना चाहिए और न ही चमड़े के बेल्ट या जूते पहनने चाहिए। ऐसा मान्यता है कि Navratri के दौरान बाल, दाढ़ी और नाखून भी नहीं काटना चाहिए और Navratri के दौरान बिस्तर पर नहीं बल्कि जमीन पर आप सोए, कुछ बिछा लीजिए, जमीन पर सोए तो वही आपके लिए अच्छा होगा। घर पर आए किसी मेहमान या भिखारी का अपमान आप ना करें। किसी भी रूप में देवी देवता आपके पास आ सकते हैं, अगर कोई आते हैं तो उसका सम्मान करें, उसे कुछ दान अवश्य करें। इस तरह से अगर आप Navratri की पूजा करते हैं तो आपकी पूजा निश्चित रूप से सफल होती है। तो मैंने आपको बताया कि Navratri के दिनों में आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्या नहीं करना है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक गलती आपकी पूजा को निष्फल बना देती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, फेसबुक पर फॉलो करें, ताकि आपके दोस्त, आपके सगे संबंधी भी इस चीज़ को समझ करके अगर गुप्त नवरात्रि में माँ की पूजा करते हैं तो उसके जीवन में भी धन की प्राप्ति होगी, हर इच्छा भी पूर्ण होगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।